sri ganganagar से खबर है, जहां अखिल रावला तहसील पृथ्वी सिंह परेशान हो गए हैं। रावला के तहसील कार्यालय में नहीं है पानी की व्यवस्था। महंगाई राहत कैंप में पानी नहीं होने के कारण विवाद बढ़ गया और खुद तहसीलदार पहुंच गए पानी लेने जल विभाग के कार्यालय। तहसीलदार ने विभाग के जेईएन अरुण बैरवा को लताड़ लगाई और बार बार कहने के बावजूद भी पानी सप्लाई नहीं करने का आरोप भी लगाया गया है, जिसके बाद में जेईएन ने कहा है कि पाइपलाइन टूटने के कारण पानी की सप्लाई नहीं हो पा रही है।
बिल्कुल आप सही कह रहे हो, पानी नहीं है। बार बार वाटर बॉक्स को जयन साहब को कहने के बावजूद भी कोई कान में के ऊपर जो नहीं रह रही है। नए पाइपलाइन सही सही कर रखी है, पाइपलाइन पुरानी थी वो तो फाड़ के फेंक दी है, दूसरी पाइपलाइन डाली है उसमें कनेक्शन नहीं किया है।
के दिन पाइपलाइन टूट गई थी, एक टंकी वाली जो सामने दिखा रखे हैं, हाँ। देख लो सामने, वो वाली जो पाइपलाइन टूट गई थी तो उसकी वजह से थोड़ी समस्या हो गई थी। अभी पाइपलाइन ठीक करवा दी गई है और पानी सुचारू रूप से चालू करवा दिया।
और देखिए जिस तरह का पूरा मामला सामने आया है, लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं कि पानी की सप्लाई टाइम पर नहीं हो पा रही है और इस पूरे मामले पर जेई ने कहा है कि पाइपलाइन टूटने के कारण पानी की सप्लाई नहीं हो पाई। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ सहयोगी सुनील सिहाग जुड़ चुके हैं। सुनील, क्या कुछ कहना है प्रशासन का, कब तक पानी की सप्लाई हो पाएगी?
देखिए आयुषी, बड़ा ही ये विवादास्पद जो सिस्टम है जो रावला के अंदर देखने को मिला है। रावला तहसील के अंदर जो महंगाई राहत कैंप है वो लगा हुआ था और तहसीलदार है जो लगातार जल संसाधन विभाग को बार बार फोन कर रहे थे, उनके जयन को फोन कर रहे थे। 2 दिन से तहसील में पानी सप्लाई नहीं हो रहा है तो तुरंत ये दुरुस्त करके और पानी सप्लाई की जाए। और उसके बाद में भी जब पानी सप्लाई नहीं हुआ तो तहसीलदार खुद है जो विभाग के कार्यालय पहुंचे और जयन को काफी खरी खोटी सुनाई और कहा कि जिस तरीके से आप काम करते हो तो वो अगर सरकार का ही जो कैंप है उसके अंदर पानी व्यवस्था नहीं होगी तो इसका क्या उचित है। उसके बाद में जो जयन है वहाँ पे उन्होंने उनसे जब मीडिया ने बात की तो उन्होंने कहा कि 2 दिन पहले जो पाइपलाइन है वो टूट गई थी, उसके बाद में ये दुरुस्त होने में थोड़ा समय लगता है तो आज ही पानी ये शुरू यहाँ से हो जाएगा। तो वह दोनों बातें ही सामने आ रही है आयुषी। हालांकि महंगाई राहत शिविर की गंभीरता को देखते हुए पानी तो तुरंत दुरुस्त करना चाहिए था। कहीं ना कहीं जल विभाग की जो नाकामी है वो भी सामने आ रही है। और दूसरा है जो आपस में आरोप लगा रहे हैं। बड़ी बात यह है कि खुद तहसीलदार है जो विभाग के कार्यालय पानी लेने पहुंच गए थे। ये बड़ी बात है कि प्रशासनिक अधिकारी है जो उनकी भी यहाँ पे किसी न किसी एक दूसरे के विभाग में कोई है जो कभी सुनवाई होती है कभी नहीं होती है। तो आपस में ही अगर अधिकारी है जो सामंजस्य नहीं बिठा पाएंगे तो जो आम लोग है, जो लोग काम करवाने आते हैं महंगाई राहत शिविर में काम लेके आते हैं, उनकी किस तरीके से उनको लाभ मिल पाएगा।
जी जी सुनील, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए।